इस वारे में बताने वाले हम चार तरह से रिपोर्ट कर सकते हैं यह हाउ टू कॉंटेक्ट तू यूटूब में भी आता है जिसके दो हम मेठर्ड आपको प्रिविएस वीडियो में बता चुते हैं अगर आपको देखना है तो मेरे इस वीडियो में आप देख लीजएगा उसका हम आई बतन नो उसका लेंक हम आपको देखने हैं रिपोर्टिंग अभी उसरी कोपिराइट क्लेम और प्राइश कंप्लेंट पाइब का जो इंटरनेट से आपने लिया है वा अपकों बताया है आप चलते हैं कि रिपोर्ट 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 केर्ट है। अपने वीडियो चिट्रूर्ट या पहले रिपोर्ट कर सकते हैं। अपने वीडियो के थूफ। यूटूबर रड़ार। आप यूटूब के अंदर में हैं इसको ध्यान रख क्या अगर रिपोर्ट सही है तभी कर लिए अब रिपोर्टिंग टूल पेज कौन सांका ओपन दर रिपोर्टिंग टूल पे वह तो फ्यूटूब दर रिपोर्ट यह साइट यूटूब की जहां प्याप किसी भी अभी इसको रिपोर्ट कर सकते हैं इस इस प्रिफर्ट अपने यह प्रिफर्ट राउजर अपने यह प्राउजर आपको पसंद दो स्मूए इस इस पे आप क्लिक कर दीजेगा उससे रुलेटेट फोर्म जाएगा वहां जा करके आप अपनी रिपोर्ट को फाइल कर सकते हैं अगर आप हरस्मेंट को सेलेक्ट करते हैं तो बुलिंग और माई थर्ट इसमें आएगा इन पर्सनेशन मिज आपको डित जो परके और अपना वीडियो ना लेते हैं और उसका आपोरा परके को लेते हैं आप रिपोर्ट कर सकते हैं चाइल एंडेजे एंडेंजर में मतलब सेलेट दिस ओप्शन पूर्ट वीडियों विच चिल्वन आर शोन इन पोटेंशनी देंजरेस और इस्ट्रेसफुल एंवाइर्मेंट बहुत इस्ट्रेसफुल या डेंजरेस इनवाइर्मेंट अगर चाहिए करते हैं तो उसके लिए भी अब्यूस के रिपोर्ट कर सकते हैं एट स्पीच अगेंस अप्रोटेक्टेड ग्रूप सेलेक्ट दो ऑप्शन तुरूट देंस्टे है तो आप जैसे खराब वीडियो है या और किसी तरह का है इस पी चीज़ता तो आप जबी उसको रिपोर्ट कर सकते हैं स्पैम और स्पैम सेलेक्ट देस ऑप्शन पर इंस्टेंस ऑप इस्पैम और स्पैम रिलेटेड जूट मूट का आपको लिख रहा है कुछ कमेंट कर है सेलेक्ट फॉलॉप इंफॉर्मेशन डिपेंडिंडिंग अन्द रीजन यू सेलेक्टेड यौर अवलेबिल ऑप्शन में बैरी अब जिस तरह का उप्शन आप चलेक्ट करेगा उसी तरह का फॉर्म आपके सामने आएगा अब जैसे आपने हरेस्मेंट और साइबर गुलिंग क्लिक किया तो उसके चेक बॉक्स पर क्लिक करेगा तो वह उसी केश्जाब से इस्ट्रक्शन प्रोवाइट करेगा और आप पर सुनेशन हमने आपको बताया कि किसी की साइट का डिक्टो आप उसारा कुछ कॉंपी करके डाल देती हैं तो इंपर्सुनेशन आ जाता है क्लिक ओन ऑप्शन चेक बॉक्स इंपर्सुनेशन एडिंग एंटर चैनल ने क्लिक कंटिनू एंटेल आउट रिजल्टी ओं त देक्स बॉक्स दिलो दवाइंट एडिंग एंड क्लिक कंटिनू अब आप किसी चैनल के थ्रेट के बारे में लिखना चाहरें तो बहुत शेयर हो जाहिए न तो आपको भी प्रॉब्लम हो सकती है और उसके बाद जो फॉम आपको मिले बसको भर दीजिए चाइल मतलब यह है कि जो भी अभी उसके बारे में आप करना चाहिए उससे रिलेटेड एक फॉम आएगा अब हैट स्पीच अगेंस अब प्रोटेक्टेड ग्रूप इसमें भी वही होगा फॉम आएगा उसको भरके बह दीजिए और पिर सम्मिट यॉर फॉम भर जाए जिस तरह अगे आपि परम मालता चाहिए तो इसको सम्मिट कर दीजिये लेकिन यूटूब तुरंत आपको कुछ भी वापस रेप्लाइगा यूश्थी बापस रेप्लाइन करेगा यूए पार्ड इसुम आपा जाए अब ईपोर्टी से अब आब यूस तो हो गया आप सिक्योर्ट इसो के लिए क्या करना पड़ेगा ओपें डशी की आंच एक आप सकते हैं से लेक्ट इशु चैट बॉक्स दिफरेंट टैप है उसमें से जो इशु आपका है उसको आप रिपोर्ट करिये I am experiencing a security problem with my google account अगर कोई security problem है Google account को से तो इसको बताइए I want to remove content on google search YouTube blogger or another service हमको google search में से अपने content अताना है I have a privacy doubt or privacy related questions about google product and services privacy related google product and services अगर complain करना है तो बताना पड़ेगा found a security bug in google for forget password features अब security bug अगर है तो forget password feature यूज़ कर सकता I want to report a technical security bug in google product अब उसमें कोई error आती है बार बार तो उसके बार नो बता सकता I want to report a scam malware or other problem not listed अब इस तरह से इसमें different option आएंगा जो option आप select कर लीजेगा उससे related आपको यह option आएंगा select additional detail को ही है तो select कर लीजेगा section below the selected issue click the box to left of a more specific problem this section will vary depending on the issue अब और अगर और detail आपको कुछ जाना है तो इसको आप भर सकते हैं you may have the option of selecting more than one answer at once अब आपके पास option रहेगा एक से जादा answer आप से लिए कर सकते हैं click continue करिये और blue button near the bottom of the section मिलेगा उसको दबाई है this will take you to the section this will take you to the result page अब वहां से आपको एक result page पे भेजेगा result page पे in many cases the pages at which you arrive will have some information about how to you to handle instance of your report issue as well as some tips on how to avoid a problem in the future तो वहां पे आपको different tips मिलेगी कि आपके ऐसे report को handle करियो और future में और कैसे उस issue को solve करिये if you reported an actionable problem then there may also be report link in the information उसके बाद भी अगर आपके problems होग नहीं हूरती है तो आप report link पे चाहिए और information section में जाए click the report और fill out link और वहां पर उस report पर click करके link को fill करिये if available report link is the information section to open the report page तो वो link आपको एक report page पे भेजेगी fill out the submit any subsequent form और वहां पर जो form मिलेगा इसको भर दीजे information required then click send to submit अगर आप पहले तो आपको YouTube कुछ option देगा जिकि आप इससे अपनी problem solve कर लिजे लेकिन उससे अगर आपके problem solve नहीं होती तो वह एक form देगा जिसको आप भर दीजे और इसको भर के YouTube को भेज दीजे then you have to wait for week or two week and then YouTube will solve your problem third, fifth method reporting copyright claim अगर आपके उपर कोई claim आजाता है तो आप उसको solve कर सकते report कर सकते जिसके लिए आपको site पे जानेगा open a privacy campaign page go to the support google.com YouTube answer 142443 in your browser ये वाला link आप browser में डालिए reporting people who post private or personal information about you on YouTube this form is reporting people to post private or personal information about you and YouTube only fill out the privacy campaign from if you contacted the person who you suspect has a compromise your privacy tab वहाँ पर आप उस person से contact करिये जिसने आपके privacy को compromise किया है और वहाँ पर privacy campaign form मिलेगा जिसको आपको भरके उस आदमी से contact करना पड़ेगा जिसने आपका product यूज किया है click continue it's at the bottom of the page click I still wish to submit privacy complaint button you will see the blue button in middle of the page click continue below the contact and uploader section click I have reviewed the community guidelines click continue this verify that your understanding filing the false report can result account suspension तो इसको बहुत केरफुली आपको complain करना पड़ेगा नहीं तो आपका आपका पड़ेगा पड़ेगा नहीं पड़ेगा पड़ेगा यूज को depending on the type of privacy violence you experience enter the basic information फिर आपको पनी सारी information देनी पड़ेगा fill out the following fields आपको आपको your legal first name your first name it's appear on your ID and your legal last name it's appear on your ID then country name डालना पड़ेगा email address डालना पड़ेगा किसी को claim देने के लिए आपको अपनी सारी information देनी पड़ेगी और बहुत sure हो तभी आप claim करिया यह आपके channel के लिए problem create कर सकता आपके account के लिए enter the channel URL please include the URL URL of channel text enter the web address of the channel for their privacy violation अब आपको privacy violation claim के लिए channel name देना पड़ेगा at the video URL in the place include the URL of the video or video की privacy के लिए आपको claim करना है तो उसका URL देना पड़ेगा और enter the web address of any video from the channel you mentioned earlier and infringing on your privacy select the type of information displayed check the box next to each application option in the free please indicate the information in which to report section then check the box next to the location in which the information appears in the following section add a timestamp in the wherein video text field enter the time at which your information is revealed or discuss अगर आप time stamp लगा दीजिए कि किस टाइम आपके information रिवील हो गई थी लोगों लोगों ने लिया तो वो जाद अच्छा रहेगा you may also have option checking yes or no box has this content been copied from your own channel or video आपके वीडियो से याग चैनल से copy की गई या तो आप बताईए you may see the check box and title I am the legal guardian of child or dependent in the video that you can click if necessary अब आपको जो जो information वो पीता जारा उसको भरते जाहिए enter any additional information in the appropriate text feed enter any information that you feel will help clarify the context of video channel or content in which your information तो आपकी claim जो की क्या क्या हो सकती है video की हो सकती है channel की हो सकती है और आपके content की हो सकती है तो वो वो information के लिए आपको अपनी information detail देनी पड़ेगी और आपका claim YouTube पे चला जाएगा this is a good place to list history with the person behind the channel or a detail your process thus far clarifying that you are contacted the channel and ask for the information to be taken down और आप उस channel को लिए कह सकते हैं की आप मेरी इस information को हटाईए take down हमने आपको बताय था ना check the agree the following statement box this section include I have good faith to leave box and I represent informed different types of oath agreement ले लेगा अपको click करते जाएएगा और check करते जाएए check the I am not a robot box इस पे करना पड़ेगा आपको click submit जब सारी agreement आप कर लीजेगा to submit कर दीजे this blue button is the bottom left side of the page doing so will submit your privacy claim for review if you to find the claim to actionable the account on which the contents is posted will have to take down and content the content and may be suspended अब अगर आपको लीजे लगता कि अगर यूटूब को यह लगेगा कि आपकी प्लेम जो है वो सही है तो उस चैनल को का यूटूब से वीडियो हटा देगा या उसकी इंफॉर्मेशन उसको हटाने के लिए सस्पेंड कर देगा हटाने के लिए बोलेगा अब इस तरह से हम चार तरह की कंप्लेइन कर सकते हैं So this is all today if you like it please share and subscribe Thank you guys